अजमेर एक धार्मिक नगरी है या स्रश्टी रचियता जगत पिता ब्रह्मा का एक मात्र मंदिर नजदी की पुशकर तीर्थ में निर्मित है वहीं विश्व प्रशिद सूफी संथ ख्वाजा गरीव नवास की दरगा भी है इन दोनों ही तीर्थ इस्तलों पर रोजारा आने वाले परटक शरधालू और जाहिरीनों से शहर आवाद रहता है वहीं भीड के बीच संदिक्दों और आतंकियों से इस सामप्रताइक शोहार्थ की नगरी पर हर वक्त खत्रा मन रहता है दार्मिक नगरी आतंकियों की शरण स्थली बन चुकी है इसमें कोई दोराय नहीं क्योंकि लश्कर तयाबा का कुख्यात आतंकी डेविट कोलोमन हैडली लंबे वक्त तक पुषकर में फरारी काट चुका है उसकी साजिश इसराइलियों के धर्म इस्तल बैत खबात को उड़ाने की थी वहीं अब इंडियन मुजाइदीन के आतंकी के अजमेर से पकड़े जाने से ये बास साफ हो चुकी है कि धर्म और परेटन के हिसाब से महफूज अजमेर शहर आतंकीयों का याड बना हुआ है बाउजूदिश के शहर की सुरक्षा व्यस्ता ढूल मुल नजर आ रही है अजमेर से पकड़े गए कोख्यात आतंकी की खबर राइस्तान पुलिस को ना होना इसका सबूत है स्वामिन्यूस की टीम ने जगत पिता ब्रह्मा मंदिर का निरिक्षन किया तो यहाँ जो व्यवस्ता इन दिकी उससे कहीं भी नहीं लग रहा था कि यह मंदिर सुरक्षा के लिया से चुस्त दुरुस्त है दिल्ली से आई श्रदालू शशी ने बताया कि मंदिर में मोबाइल और कैमरे पर प्रतिबंद की सूचनाय तो लगी है लेकिन रोकने टोकने वाला कोई नहीं श्रदालू बड़े आराम से टैब और एंडरोइट फोन में फोटोग्राफी कर रहे हैं और तो और बिना सुरक्षा जाच के लोग मंदिर में सामान लेकर गुस रहे हैं जहां सिर्फ 10 रुपे के लालच में लौकर उपलग कराया जा रहा है लेकिन सुरक्षा की जाच नहीं की जा रही पहले मैं अजमेर खौजा गया था यहां पर आया तो पता लगा कि हैं आके के लिए देखे न ही देहों क्या süर्ट कर देखना फांने सब्सक्रास के लिए पाद है क्या कर देख में किया आज देखो क्षैए नहीं गरा deepest कुछ भी नहीं है ना पूली से अपर मंदिर की से गेट तक है मैं आगर आया हूं तो मैंने नियों को इस वो है अपना है जाना कर दो तो दो विज्रींश निहीं है साल 2008 में पुश्कर के सभी धार्मिक इस्तलों के आसपास व्यवसाई गतिविदियों पर रोक लगाने के आदेश अदालत दे चुकी है लेकिन मंदिर के महंत सौमपूरी कहते हैं कि मंदिर परिसर में व्यवसाई गतिविदियां अभी कोई नई शुरू नहीं हुई है बरसों से ये मंदिर के किरायदार हैं सोमपूरी से जब मंदिर की सुरक्षा पर सवाल किया तो सोमपूरी ने कहा कि ब्रह्मा मंदिर में आठ प्राइवेट गार्ड हैं और चार पुलिस गार्ड तेनात कर रखे हैं जो मंदिर की सुरक्षा के लिए परयाप्त हैं मंदिर में लगे पांच CCTV कैमरे बंद पड़े मिले सुरक्षा पहरी भी तमाग उचवाते टाइम पास करते ही नजर आए जो ए ब्रमा मिंदर की गाड जो है आठ गाड लगा रखे शुरक्षा वेश्ट अच्छी है और श्यार्पी जो वो भी अंदर जो है गाड लगी वी है में प्रमा मिंदर में प्लिस पे चार गाड अंदर माइन आपको पहले बाबंद किया गया है जो है इस एधि नहां है स्वेद्र के अंदर के रिखेन आपको पाबंद किया गया तक सो मीटर की परीदिवी वे में परीदिवेंosh अश्च्य तोड़ी है शुरुष ही यह लेकिन पाबंद आपकिया एक देपो अमारे जो ऐसे टीर्स हाल सत्र में किरेधार नहीं तरह कोई अमलज वेस्टा नहीं यह can जिला कलेक्टर भावानी सिंग देथा से जब इस मसले पर बात की तो उन्हों ने कहा कि धार्मे किस्तलों की सुरक्षा राजी सरकार के निर्देश अनुसर कड़ी की गई है फिर भी कहीं कोई सुरक्षा में लूपोल है तो उसे दुरस्त कराया जाएगा अब भी ब्रह्मा मंदिर में हर समय गाड रहती है जो भी दर्शनारती जाते हैं उनकी प्रॉपर फ्रिस्कियों को जाती है इस समय पुलिस की प्रॉपर गाड लगी है चूंकि बहुत इंपोर्टेंट टेंपल है और पुशकर खुद ट्यूरिजम पॉइंट अब इसमें उर्ष प्रशाशन से भी हमारी बात हुए कर्ण जोंट सेक्ट साब आये तो उनसे भी डिसक्रेशन हुआ है सब्सक्रेशन से प्रशाशन से बात होती है और जो परसों एक पकड़ा गए यह कई अनुकरणिया उपलब दिये और उर्ष में पूरा ध्यान रखा जाए जो सीची टीवी कैमरे हैं प्लस उसके साथ साथ जो सेक्योर्टी व्यवस्ता रहती है पूरी चाक्चापन रहने क पूरी पूरी व्यवस्ता कि जाए